महरास के हाउजिंग मिनिस्टर जितेंद्र आवहाड ले खुद को 14 दिन के लिए अपने आवास पर ही होम कुरोन टाइम कर लिया है क्योंकि उनसे जुड़े हुए 16 लोगों को सुमवार को कुरोना पॉजिट्व पाया गया है मंतरी के करीबी 16 लोगों में से क्रोना पॉजिट्व पाया जाने से हड़कम मच गया है मंतरी जितेंद्र आवहाड की सुरक्षा में लगे 5 पुलिस कर्मियों और अन्ड उनके स्टाफ रसुया सफाय कर्मी सही 16 लोगों को क्रोना पॉजिट्व पाया गया है पॉजिट्व लोगों में से ठाने महर अगर पालिका के एक नगर सेवक भी शामिल है ऐसा बताया जा रहा है आपको बता दे कि पुछले कुछ दिनों से जितेंद्र आवाड मुम्रा कलवा में सक्रिये थे और वो गलियों में जा जाकर लोगों को इस भयानक बिमारी से पहुचाने का काम कैसा चल रहा है इसका भी जायजा लिया करते थे ऐसे में मुम्रा पुलिस और कलवा पुलिस कर्मियों के इलावा उनके सुरक्षा में लगे पुलिस कर्मी और उनके स्टाफ से जुड़े हुए कुछ लोग उनके साथ रहते थे आशंका जताई जा रही है कि पुलिस कर्मियों के संपर्क में आने की वजह से कुछ लोग संक्रमित हुए वही मुम्बरा पुलिस से जुड़े 35 पुलिस कर्मियों को होम कुरोंटाइन किया गया है जबकि मुम्बरा पुलिस के सीनियर इस्पेक्टर के पॉजिटिव आने के बाद अब मुंब्रा पुलिस के तीन के लावा उनके सुरक्षा में लगे हुए पुलिस कर्मी और उनके स्टाफ से जुड़े हुए कुछ लोग उनके साथ रहते थे आशांका जताई जा रही है कि पुलिस कर्मियों के संपर्क में आने से लोग संक्रमित हुए है वही मुंबरा पुलिस से जुड़े 35 पुलिस कर्मियों को कॉरंटाइन किया गया है जबकि मुंबरा पुलिस के सीनियर इस्पेक्टर के पॉजिटिव आने के बाद तीन और मुंबरा पुलिस के P.I.E.S.I.E. और एक काउंस्टेबल पॉजिटिव पाए गया है वही मंत्री जितें रवाट के करीवी 16 लोगों के पॉजिटिव रिपोर्ट आने के बाद खुद को होम कॉरोटाइन कर लिया है और मंत्री अभाट ने ये भी कहा है कि क्रोना वाइरेस की पहली जाच में संक्रमिट की पुष्टी नहीं हुए है आठ दिन बाद दोबारा जाच होगी मुझे उमीद है कि उसमें भी नेगेटिव रिपोर्ट आएगी और एक बार फिर लोगों की सेवा के लिए वो घर से निकलेंगे आपको बता दे कि तेजी के साथ मुम्रा में क्रोना वाइरस फैलता जा रहा है अगर मुम्रा की बात हम करें तो मुम्रा में ही 16 क्रोना पॉजिट्व पाए जा चुके तो तुमान खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहाट टाइम्ट ताजा तकी खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें